नमस्कार मित्रो इस्पिरिट वर्ज चैनल में आप सबका एक बार फेर से स्वागत है हर धर्म में दान को पुर्णे का काम बताया गया है हमारे शास्त्रों और पुराणों में भी दान को बड़े पुर्णे का काम बताया गया है दान करने के पीछे विभिन्य धर्मिक उद्देश शी बताए गए हैं शास्त्रों के अनुसार वस्तूं को दान करने से इंसान को हर परिशानी से निजात मिल जाती है और उसके जीवन के सारे कष्ट दूर हो जाते हैं हर मनुश्य को दान करना चाहिए ताकि उसके आसपास के जरूरत मंद की मदद हो सके लेकिन शास्त्रों में कुछ चीजों का दान करना वर्चित माना गया है शास्त्रों के अनुसार कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनका दान कभी भी नहीं करना चाहिए इन चीजों के दान करने से जीवन में कश्ट आना शुरू हो जाता है और इनसान का बुरा वक्त भी शुरू हो जाता है लेकिन मित्रों आपको यातिला दूँ कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिये गए लाल बटन पर क्लिक कर सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बैल आइकॉन पर भी क्लिक करें तो मित्रों हम चर्चा कर रहे हैं कि किन वस्तों का दान हमें नहीं करना चाहिए इसमें पहला नंबर है जाडू जाडू को मालक्षमी से जोड़ कर देखा जाता है और जाडू का दान करना वरचित माना गया है ऐसा कहा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति जाडू का दान करता है तो उसको धन की हाने होने लग जाती है वास्तो शास्त्र के अनुसार ऐसा करने से घर परिवार में सुक शान्ती समाप्त हो जाती है इसलिए कभी भी भूल कर भी जाडों का दान नहीं करना चाहिए भासी या जूटा खाना खाने के दान को सबसे बड़ा दान माना गया है ऐसा कहा जाता है कि भोजन या अनाच का दान करने से किस्मत खुल जाती है और मालक्षमी प्रसन हो जाती है लेकिन धर्म शास्त्रों के अनुसार कभी भी जूटे खाने को बासी खाने को दान नहीं करना चाहिए इससे परिवार में तरितरता का भाव पनवता है मनुश्य को चाहिए कि दान के लिए उप्युक्त शुद्ध भोजन का ही इस्तिमाल करें पहने हुए कपड़े हिंदु धर्म में कपड़ों का दान करना अच्छा माना गया है लेकिन आप कभी भी अपने पुराने पहने हुए कपड़ों का दान किसी पंडित को ना करें किसी भी धामिक त्यहार या शुब तिथी में पहने हुए कपड़े दान करने नहीं चाहिए ऐसे अवसर पर हमेशा नए वस्त्र दान करने चाहिए पुराने कपड़े आप किसी गरीब की जरूरत के अनुसार उसे ऐसे ही दे सकते हैं लेकिन आपके मन में दान का विचार नहीं आना चाहिए ऐसे रिष्टेदार को भी पहने हुए वस्त्र ना दे जो की आप से इर्ष्चा रखते हैं घर के बर्तन अपने घर के बर्तनों का दान आप कभी ना करें शास्त्रों के मुताबिक बर्तनों का दान करने से इनसान के जीवन में अनाज की कमी हो जाती है और साथ में ही कई तरह के दुख भी आने लग जाते हैं इसलिए कभी भी घर में इस्तिमाल होने वाले बर्तनों को दान भूल कर भी ना करें हाला कि नए बर्तनों को आप उपहार स्वर्व दे सकते हैं लेकिन दान के भाव से नहीं इससे आपके और दान पाने वाले दोनों व्यक्तियों के संबंधों में कड़वाहट पैदा हो सकती है खराब दे शनी देव को तेल अर्पित करना शुभ माना जाता है तेल का दान करने से ग्रह शांत हो जाते है इसलिए कहा जाता है कि जब भी आपके ग्रहों का बुरा प्रभाव आप पर पढ़ने लगे तो आप सरसों के तेल का दान कर दे लेकिन धर्म शास्त्रों के अनुसार खराब और उपियोग किया हुआ तेल दान करने से अशुभ फल की प्राप्ति होती है ऐसा माना जाता है कि इस्तिमाल किये हुए तेल का दान करने से शनी का प्रकोप कम होनी की जगा और बढ़ जाता है इसलिए भूल कर भी इस तरह का दान ना करें तो मित्रो कैसी लगी ये जानकारी? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और शेयर करना ना भूले फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी नए विशेय के साथ तब तक के लिए नमस्कार